हेलो दोस्तों राम राम जी कैसे हैं आप सब मेड़े क्रेटिफ फेमली में आपका हिर्देपुर्बक स्वागत है और आज संडे है संडे स्पेशल लंच बन रहा है चिकन बिड़्याने के कि यह फिर अंतिन साल का बोल लेजिए या फिर थर्टी वन कि लास्ट डे वह यह वह सो यह स्पेशल है और आज बिड़्यानी बना रहे हैं तो आज बिड़्यानी का रेस्पेश्यार कर रहे हूं प्याज और शब्सकों काट कर लिये हैं टमाटर जो मिर्ची अदरक लसन का पेश्ट तैयार कर लिए हैं उसके बाद चावल चरहाक दिया हैं बगौने में चावल में हम लोग चाईस में तो थुरा ज्यादा पने डालते हैं और फिर चिकन को धो कर के लिए हैं चिकन धो कर करके उसमें दही मिर्ची पॉडर धनिय पॉडर और हल्दी पॉडर मिक्स करके जीरा पॉडर बेगर सब उसी में हम सुखा मसाला एड़ करती हूं और इसको मिला करके थोड़ा नमक भी डाल दी हूं और इसको थोड़ा देर के लिए चो दूमे छोंडा के लिए खोड़ करके प्याज को फ्राइ कर लेते हूं थो डिए और फीसके लिए के बना करके प्याज और टमाटर अद्रक लहसन हडा मिर्च उसको हम पीच लिये हैं थोड़ा और इसको हम मिला करके रख दिये थे प्याज मेरा हो गया है उसी थेल थोड़ा सा तेल बचा हुआ था और उसमें ही तेल एड़ करके रह से वादर कर बालें हैं थेल बहुत कम ढ़ रहना cycle हम कर रहा है ज्याज यह कृणिश में तेजब। सबस्केलत इसा ख्रमासाला होता है दाल चिनी और जीरा लांग, लेंची यह है सबatyas PlayStation त्यूद्धा बस इसको थ्थोर थ्थोरा थ्थोरा करके थ्थोरा दिड चेला करके मतलब नीची लगए इसलिए थ्थोरा थ्थोरा दिर मैं चलातना तंक हैं उसके बाद तब फिर मसाला सुखा मसाला जो हुआ सब होना गया है तब यह पेश्ट जो बनाए थे उसको डाल दिये हैं इसको डालने के बाद फिर इसको मिक्स करके धक करके पकने के लिए छोड़ दिया है तब तक इदर चावल देख लेते हैं कि हुआ या नहीं हुआ वीच वीच में इदर भी देख रहे थे तो ये देखिए मेरा चावल तयार हो गया है इसको चान करके ले लेंगे कि यह जाली वहला कर्छी है उसी के साहेता से हम में चाहनले ते हैं और आहरो उसके बाद ये देखिए मिरा चिकन कैसे फट फट गया है हो गया है इसे भी उसमें भी थोड़ा बहुत सुंधा आ जाएगा इसलिए ये मेरा घर का पुदीना है पुदीना घी प्याज कलर और ये चिकन सरी बिर्यानी मसाला ले ले ली हूं उसके बाद हम देख रहे हैं हुआ या नहीं हुआ लेकिन ये देख सकते हैं ये छोड़ दिया है हड़ी को छोड़ दिया है अच्छा से पक गया है तो अब इसमें हम दम लगाने के लिए बगोने में घीर डाल के थोड़ा सा घीर डालें नीचे भी उसके बाद चिकन का पीस उसमें डाल देंगे फिर एक लेर और उसके बाद चावल डालेंगे फिर बीच में भी हम डालें क्योंकि मेरा थोड़ा ज्यादा हो रहा है अपना हिसाब से कम ज्यादा बना सकते हैं जिसको जी इतना बनाना है उतना अपना हिसाब से लोग बनाते मेरा को कुछ बिशेश ही बनता है इसलिए और जो भून के प्याज रखे थे उसी का और क्या बलते हैं ये धनिया धनिया पत्ता कट करके लिए थे और उसको बस लेयर बाई लेयर सब को मिक्स करके हम डाल रहे हैं देख रहे हैं कि फिर चावल एक दो या तीन लेयर करके हम डाल रहे हैं तीन ही हुए ज्यादा है क्योंकि जब तक पूरा भरने जाता है मेरा वह उस हिसाब से चावल भी लिए हूं तो मेरा भर जाता है पूरा भर करके छोड़ू में उसके बाद धकन लगा कर वैसे सब लोगों आटे का लेप लगाते हैं ना हम लोग ऐसा नहीं करते हैं क्योंकि मेरा वह इसे भी पूरा तरह से पैक हो जाता है तो मेरा ज़रत नहीं पड़ता है जो जो पीश था हम बीच बीच में डाल रहे थे उपर नीचे बीच सब जगा थोड़ा थोड़ा करके डाल दें निकाल यह थोड़ा सग्रेह भी भी उपर से डाल रहे हैं हम तीनों कलर का यूज किये हैं लाल और और ओरेंज और ग्रीन तीनों का इस्तेमाल किया है इसे देखने में अच्छा लगता है कलर फूल रहता है तो इसलिए हम तीनों का यूज किये हैं चलिए आज मेरा ये इसको दम तक दम लगाने के लिए रख दोंगे तब तक इधर हम छाष बनाने के तयारी करेंगे तब हम पहले से गराम करके रखे दस मिनट पहले ही चालू कर दिये थे जब तक उधर लेयर बाई लेयर दिये रहे थे तब तक इधर हम चला करके छोड़ दिये थे तब तक अच्छा खासा गरम हो गया तब तब उसके हम डाल दिये हैं अब इसको 10 से 15 मिनट तक हम ज्यादा ज्यादा 15 मिनट कम से कम 10 मिनट तक हम इसको दम लगाएंगे उसके बाद फिर हम खाना खा सकते हैं इसलिए अब हम बस उसके बाद चाच बना रहे हैं । जब तक वा हो जाएगा तब तक हम इदर तयार कर लेते हैं दही और पानी मिक्स करते हैं उसके बाद धनिया पता पियाज काट कर के लिए हैं थोड़ी मिर्ची भी डाल दी हूं और काला नमक, साधा नमक, जीरा पाउडर बस मेरा तो यही है और जिबी से उस नए छाच में हम कुछ डाले हैं और यह लीजिए मेरा खाना डेडी हो गया है देखिया खिला खिला चावल कलर भी खुबा चार आए तो अब हम सलाथ भी बना लेंगे चलते हैं उसके बाद खाना इलो को देंगे यह सलाथ में हम यह टमाटर और प्याज मूली लिये हैं अब ही मूली अच्छा खासा मिल रहा है तो आज का ब्लॉक यहीं तक कर था अगले ब्लॉक में फिर मिलेने तब तक के लिए